हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं? मैं आर के मिश्रा engineers adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे सभी एस्पिरेंट्स का स्वागत करता हूं। और गाइस सभी लोग फटाफट आ जाइए, मैकेनिकल के सारे बच्चे, और बहुत मज़ा आने वाला है आज के सेशंस में यार। हम लोग बहुत कुछ अच्छा कर रहे हैं, तो आप सब लोगों का यहाँ पे इंतज़ार है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग जल्दी से आ जाओगे और आपके सेशंस को बहुत बेहतरीन तरीके से शेयर करते हैं। मैं भी अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर देता हूँ आज यार, ताकि सारे मैकेनिकल के बच्चों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन हो जाए। और इनफैक्ट आज के सेशन में क्वेश्चंस विथ ग्रेट एक्सप्लेनेशन है। मैं हमेशा बोलता हूं कि something new era of learning, वो सच है कि अगर आप इस सेशन में आते हैं तो कुछ मतलब लर्निंग का नया तरीका आपको सीखेंगे। और मैं आज एक पॉजिटिव मोटिवेशंस के साथ आज के सेशंस की शुरुआत करता हूं। हमेशा एक बात मैं कहता हूं, once you replace negative thoughts, जब भी अपने दिमाग से कभी भी ना नेगेटिव थॉट्स को रिप्लेस करोगे ना with positive ones, you will start having the positive result. तो अपने दिमाग में जो भी अगर आपको लग रहा है ना नेगेटिव आइडिया है ना, विचार है ना, उसको रिप्लेस कर दो पॉजिटिव आइडियाज से, आपको वहां से रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। तो बस इसी शब्दों के साथ आज के सेशंस की शुरुआत करते हैं। और आज हमारा NHPC और SSC JE के PYQ का आ, करीब सातवां दिन है और बहुत अच्छा हम लोग कर रहे हैं। एक बार मुझे सब लोग बता दें ऑडियो और वीडियो आ रहा है ना, तो सेशंस को लाइक करके आज की शुरुआत करते हैं, है ना। तो जल्दी से एक बार मुझे बताइएगा, और उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे यार, अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे और आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, मुझे पता है। कमेंट में इतना अच्छा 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 रिजल्ट आप लोगों की तरफ से आ रहा है। ये देखो बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया कल के क्वेश्चंस का जवाब। Which of the following technique is not a type of magnetic particle technique, योग टेक्निक, बहुत सारे देखो, मोना, मोहित, वर्दिका और उसके बाद नंदन, अनिल गोला, रवि। देखो इस पूरे कमेंट का उद्देश्य ये होता है कि आ, मतलब आप ये समझना कि गलत दे रहे हो या सही, ये मायने नहीं रखेगा हमारे लिए, हम इसको एक्सप्लेन कर देते हैं, बट आप पार्टिसिपेट कर रहे हो ना, तो पार्टिसिपेट किया करो, ठीक है, ये चीज याद रखेगा। तो सभी मैकेनिकल वॉरियर्स को कांग्रेचुलेशंस और बेस्ट ऑफ लक। बाबू क्या हुआ बेटा? तो this is all about me. और आज के सेशंस की शुरुआत करते हैं, है ना, आज के सेशंस की शुरुआत करते हैं बाबू बेटा। सर डीवीसी में एक ही 81 किया था बट नहीं हुआ। देखो यार अगर नहीं हुआ तो उसके कारण को आइडेंटिफाई करो। और मेरा एक मानना है ना कि जब आप कारण आइडेंटिफाई कर लोगे ना तो आपका सिलेक्शन होने लगेगा। बस अगर किसी कारण बस अगर आपको नहीं हुआ तो आप उस कारण को आइडेंटिफाई करो और एक दिन आपका सिलेक्शन होगा। जब आप उस रीजन तक पहुंच जाओगे ना तो आपका सिलेक्शन जरूर होगा।
और दोस्तों आप लोगों में से अगर किसी बच्चे को अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है, सरकारी जॉब निकालना, JE और AE बनना है, अपने कॉन्सेप्ट को अच्छा करना है, तो हम ऑलवेज रिफर करते हैं मैकेनिकल का महापैक, जिसमें NHPC का बैच, एसएससी का बैच, जेएसएससी JE का बैच और सारे बैचेस के एक्सेस हैं। या आप अलग-अलग बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, दो-दो हज़ार का बैचेस हैं, या आपको महापैक ज्वाइन कर सकते हो, इकतीस सौ रुपये का है। और हमेशा याद रखना, ज्वाइन करते समय रेफरल कोड जरूर यूज करना आरके सर को सपोर्ट करने के लिए वाई टू जीरो वन, क्योंकि मैकेनिकल वॉरियर्स का कोड है ये, है ना, तो जरूर ज्वाइन करना। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। पहला क्वेश्चन यही है बेटा, फ्लडिंग जो होता है रिवर में हमारा किसका एग्जाम्पल है? जैसे आप देख रहे हैं रिवर में हमारा आपको इस तरह की फ्लडिंग हो रही है, तो आपको क्या लगता है कि यह किस तरह का एग्जाम्पल हो सकता है, जरा बताना आप लोग। चलो पहला क्वेश्चन के लिए मैंने आप लोगों को यहाँ पे टाइमर भी लगा देता हूँ, मैं आप सब, सब लोगों को टाइमर भी सेट कर देता हूँ बेटा, ताकि आपको काउंटडाउन पता चलता रहेगा अपने क्वेश्चंस का, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बताना है कि अनस्टडी होगा या नॉन यूनिफॉर्म होगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है देख करके आप लोगों को क्या ऑब्जर्वेशंस होता है अंकित, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जब फ्लडिंग की बात होगी ना बेटा, फ्लडिंग की बात होगी तो 100% देखने से ऐसा लग रहा है कि रिवर में बाढ़ वगैरह आ जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो एग्जाम्पल होगा बहुत सिंपल है, 10 मिनट 10 सेकंड का क्वेश्चन है बेटा। नहीं यार, मुझे लग रहा है कि फ्लडिंग के केस में, फ्लडिंग के केस में बच्चे अनस्टडी एंड नॉन यूनिफॉर्म होगा। सारी प्रॉपर्टी हमारी यहां पे चेंज होगी, सारी प्रॉपर्टी हमारी चेंज हो जाएगी बेटा। अनस्टडी होगा, नॉन यूनिफॉर्म, हर जगह पे हमारी वेलोसिटी चेंज होती रहेगी, हर जगह पे फ्लूइड की प्रॉपर्टी क्या होती रहेगी, चेंज होती रहेगी। तो यहां पे बाढ़ का आना ये टर्बुलेंट फ्लो का बेस्ट एग्जाम्पल होता है। और टर्बुलेंट फ्लो जब होता है मेरे प्यारे बच्चे, तो हमारा फ्लो कैसा होता है, अनस्टडी और नॉन यूनिफॉर्म हो जाता है। टर्बुलेंट फ्लो हमारा अनस्टडी और नॉन यूनिफॉर्म हो जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आप लोग जवाब दीजिएगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। और हाइड्रोलिक कपलिंग अक्सर करके आप लोगों ने शुरू हो गया। हाय सौम्या बेटा नमस्कार, मनोज नमस्कार, अंकित, विष्णु एंड बबलू, सभी विद्यार्थियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। प्लीज़ सब लोग आ जाओ, मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा शाम को 7 बजे शार्प आ जाया करो यार, आपके प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है, इस परिवार को हमें बहुत आगे लेकर के जाना है। तो आपको बताना है कि ड्राइवर और ड्रिवन के बीच में जो स्लिपिंग होती है वो अराउंड कितने परसेंट की होती है। हाइड्रोलिक कपलिंग होता है जो एक शाफ्ट से पावर दूसरे शाफ्ट में by the means of fluid हम ट्रांसफर करते हैं। बाय द मीन्स ऑफ क्या ट्रांसफर करते हैं बेटा, फ्लूइड हम ट्रांसफर करते हैं। तो ऐसे में स्लिपिंग हमारा कितना परसेंट हो सकता है, जैसे इसकी स्पीड 100 है, इसकी स्पीड पंचानवे, छियानवे, सत्तानवे, इस तरीके का। तो गाइज यहाँ पे 2 से 3% बहुत ही बेहतरीन आंसर है आपका।
डेफिनेटली ड्राइवर ड्रिवन के बीच में हमारा दो से तीन परसेंट का स्लिपिंग होता है, इससे ज़्यादा हमारा फ्लूइड कपलिंग में स्लिपिंग नहीं होता है बेटा, याद रखिएगा दो से तीन परसेंट। और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आप सब लोगों ने जवाब दिया। तो हाइड्रोलिक कपलिंग में ड्राइवर ड्रिवन के बीच में जैसे कि एन टू हमारा जो होगा दो से लेकर के तीन percent of N one, sorry मतलब sorry I am very sorry, I am very sorry, मतलब आप ये समझ जाइएगा कि मतलब ninety eight to ninety seven percent होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि दो से तीन परसेंट हमारा स्लिप कर गया, दो से तीन परसेंट हमारा स्लिप कर गया। बहुत अच्छा शानदार जवाब, क्या बात है। Water cooling system consist of a fan used to draw. बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग जवाब दीजिएगा। तीस सेकंड में ट्राई करिएगा, तीस सेकंड में। I have given you only thirty second. Water cooling system में जो हमारा फैन होता है उसका काम क्या होता है, और आप सब लोग कहोगे तो मैं इंडिकेटेड डायग्राम भी बताऊंगा। फैन का काम coolant, water from the pump, lubrication oil या एयर थ्रू द रेडिएटर। ये क्वेश्चंस। गुड इवनिंग वर्तिका बेटा, गुड इवनिंग मेरे प्यारे बच्चे। टाइम आपका हो रहा है तो सब लोग आ जाओ, बहुत अच्छा लगता है। अपने परिवार में सब लोग जल्दी से आते जाओ और सेशंस को शेयर करते जाओ। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस क्वेश्चंस का जो जवाब होगा, देखते हैं यार। एक बात देखना, ये हमारा रेडिएटर की फैन होती है यार। कूलिंग सिस्टम में बेटा ये हमारा एक रेडिएटर की फैन है, रेडिएटर फैन है। बेसिकली इसके ये आप यहाँ पे क्या होता है, फैन होता है। तो फैन का काम ये होता है बेटा ना, फैन का काम होता है कि जो भी हमारा एयर होता है उसको कूल्ड करना यार। राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि वाटर हमारा पास करता रहता है तो वाटर को कूल करने के लिए बेसिकली हम एयर को ड्रा करते हैं। तो ये चीज़ आप लोगों को बहुत सिंपल से जवाब देना था। तो ये ऑटोमोबाइल के में एक प्रकार का रे, रेडिएटर हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नहीं डी हो जाएगा। राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलो, तो ये बहुत सिंपल डायग्राम समझ में आया ना आप लोगों को, समझ में आया ना बेटा। ये फैन का काम होता है एयर को ड्रा करना, सो that जो वाटर हमारा हो सके कूल हो सके प्रॉपर तरीके से। चलो अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चे। I have given you here thirty second time. चलो let's see how many of you responding here. Volumetric flow rate of river water is measured directly by, जैसे ये रिवर का वाटर है उसके अंदर से जो वाटर के फ्लो रेट को हम डायरेक्टली किससे मेजर कर सकते हैं, डायरेक्टली किससे मेजर करते हैं। जैसे ये रिवर का वाटर फ्लो हो रहा है उसको हम डायरेक्ट किससे मेजर कर सकते हैं, अल्ट्रासोनिक फ्लो मीटर से, वियर से, वेनेमीटर से, या आपको अल्ट्रा वायलेट फ्लो मीटर से। और हाँ डेफिनेटली पंकज यार, पंकज वही मैं बात बोल रहा हूँ, मैं आपको बहुत ही कैलकुलेटेड क्वेश्चंस कराता हूँ, एनएचपीसी ओरिएंटेड है। फटाफट आप लोग पार्टिसिपेट करो। देखो समय हो गया। देखो नोचेस एंड वियर, आपको पता है दो चीजें होता है, नोचेस एंड वियर से डायरेक्ट इससे हमारा जो पानी निकल रहा है ना उसके डिस्चार्ज को हम मेजर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे रेक्टेंगुलर लगाओगे तो क्यू का जो हमारा एच के साथ होगा, रेक्टेंगुलर के क्यू का एच के साथ थ्री बाई टू होता है। ट्रायंगुलर के लिए हमारा मेरे प्यारे बच्चे एच का फाइव बाई फोर होता है, इस तरीके से। तो यहाँ पे वियर यूज होता है, राइट आंसर वियर यूज होगा, जो कि राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट, अब आप लोगों को यहां पे भी थर्टी सेकेंड का टाइम दे दिया बेटा। In a process the cross section of the bar is increased and length is reduced is called. आप लोगों को इंडिकेटेड हेल्पिंग डायग्राम भी मैंने आप लोगों को दे दिया गया है कि यह एक बार है जिसका लंबाई ये है, डायमीटर हमारा ये है, इसको हम इस तरीके से कुछ दबा करके इसके लेंथ को कम कर रहे हैं और क्रॉस सेक्शन एरिया को बढ़ा रहे हैं। इसको हम क्या बोलेंगे? पार्टिसिपेट करना जरूर, बहुत मजा आएगा आप सब लोगों को। और इंडिकेटेड हेल्पिंग डायग्राम भी मैंने आप लोगों को दे दिया। और गाइज मैं आप लोगों से बस इतना ही बोलूंगा, जितने वॉरियर्स आ रहे हैं ना थ्रू आउट द जर्नी फटाफट बने रहो, बहुत अच्छा आप लोगों को क्वेश्चंस होगा ये। तो ये क्वेश्चंस का जवाब देखते हैं सबसे पहले कौन देगा। टाइम तो आपको हो चुका है बेटा, टाइम तो आपका हो चुका है। हाँ डेफिनेटली ये हमारा अपसेटिंग है, अपसेटिंग है बेटा, ये हमारा अपसेटिंग है। अपसेटिंग प्रोसेस में ही हम लेंथ को कम करते हैं, डायमीटर को इंक्रीज करते हैं। डायमीटर इंक्रीज मतलब क्रॉस सेक्शन को इंक्रीज करते हैं। इसमें हम कंप्रेसिव फोर्स लगा करके इस तरह के ऑपरेशंस को करते हैं बेसिकली। और इसमें याद रखिएगा फोल्ड डिफेक्ट, वेब डिफेक्ट और सनकिन डिफेक्ट, ये हमारा अपसेटिंग प्रोसेस से संबंधित है। कभी पेपर में पूछा जा सकता है बेटा, कभी आपका पेपर में पूछा जा सकता है कि sunken defect, web defect, fold defect ये हमारा किस तरह से है। फोर्जिंग के ही हमारे डिफेक्ट है बेसिकली, फोर्जिंग के ही हमारे डिफेक्ट है। मज़ा आ रहा है ना आप लोगों को? एक बार मुझे बताना यार, मज़ा आ रहा है ना मेरे प्यारे बच्चे? फटाफट बताओ यार। Next is the type of anti friction bearing. आपको बताना है इनमें से हमारा कौन सा एंटी फ्रिक्शन बियरिंग है। Pedestal bearing, hydrostatic bearing, collar bearing या नीडल बियरिंग। और मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि क्विक आ जाओ, बहुत मज़ा आने वाला है आप लोगों को, और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और अच्छा कर रहे हैं। चलो गाइस फटाफट आ जाओ।
कौन सा हमारा एंटी फ्रिक्शन बियरिंग होता है? एंटी फ्रिक्शन बियरिंग का मतलब जहाँ पे फ्रिक्शन बहुत कम होता है, जहाँ पे हमारा फ्रिक्शन की वैल्यू बहुत कम होती है। तो हाँ, नीडल बियरिंग हमारा बेस्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, नीडल बियरिंग हमारा बेस्ट आंसर हो जाएगा यार, यहाँ पे हमारा नीडल बियरिंग बेस्ट आंसर हो जाएगा। ये बात आपकी बिल्कुल सही है। देखो अगर हम बात करें बियरिंग्स में मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, तो ये हमारा एक नीडल बियरिंग है जिसमें, अ, बियरिंग का जो डायमीटर होता है काफ़ी कम होता है, इसकी लंबाई हमारी बहुत ज़्यादा होती है। तो जिसमें अगर हम बात करें deep groove angular contact bearing, rolling contact bearing, तो बाल बियरिंग में ये आते हैं, रोलर में हमारा सिलेंड्रिकल टेपर स्पेरिकल नीडल आता है। बाकी अगर, अ, बात करें हाइड्रोस्टैटिक में, हाइड्रोडायनेमिक, ये सब हमारे, अ, फ्रिक्शन बियरिंग के का-, अं-, अंतर्गत आता है। तो बियरिंग्स हमारी ब्रॉडली ये आपका क्लासीफाइड होता है। राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे D is the right answer, यहाँ पे D is the right answer बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस। अच्छा एक बात याद रखना यार, अगर आप लोग, अ, सेशंस में लाइव नहीं आओगे ना तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट आप सपोर्ट नहीं कर रहे हैं यार, और आप सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो अच्छे कंटेंट को नहीं ग्रैब कर पाओगे। तो ये मेरा हमेशा एक्सपीरियंस रहा है कि अच्छे कंटेंट को बच्चे सपोर्ट नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। जबकि, अ, मैं पूरी तरह से आपके लिए प्रिपेयर्ड होकर के आता हूँ ताकि मास लेवल पे आप लोगों को अच्छी ज्ञान दे सकूँ यार, अच्छा कंटेंट दे सकूँ, और उन सबको आपको ग्रैब करना पड़ेगा यार मैकेनिकल वॉरियर्स। अदरवाइज फिर क्या होगा ना कि आप सिर्फ यूट्यूब पे पढ़ते रह जाओगे और आप ब-, हमेशा एक ही बात बोलोगे यार सर सिलेक्शन नहीं हो रहा हमारा। तो सिलेक्शंस के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको अच्छे कंटेंट को ग्रैब करना। और मैं हमेशा एक बात बोलता आया हूँ कि आपको अच्छे कंटेंट के लिए अच्छे टीचर्स के साथ लगना पड़ेगा, अच्छे कंटेंट के साथ लगना पड़ेगा, है ना। ये चीज़ आप लोगों को दिमाग में रखना है। तो process of cooling in the refrigeration vapour compression refrigeration system is known as sub cooling is done before. तो जो सब कूलिंग होता है वो हमारा किसके पहले किया जाता है? तो देखो यहाँ पे अंकित ने बहुत अच्छा जवाब दिया, तो एक बार आप लोग ज़रूर बताना यार। गुड इवनिंग यार, गुड इवनिंग मेरे प्यारे बच्चे। तो यहाँ पे देखो यार सब कूलिंग जो किया जाता है थ्रोटलिंग के पहले किया जाता है। देखो जैसे हमने क्या करना होता है कि, आ, नॉर्मली क्या होता है कि हम यहीं से अगर एक्सपेंशन कराएं तो ऐसे होता है, लेकिन हम इसको अगर सब कूल्ड कर दें यहाँ तक, तो जिससे क्या होता है कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट हमारा बढ़ जाता है। अब रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिक जो हमारा रेफ्रिजरेटर की सीओपी होती है, refrigeration effect by work input, तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बढ़ जाएगा तो सीओपी भी बढ़ जाएगा। तो कभी-कभी आपसे ये भी पूछा जाता है कि सब कूलिंग करने से हमें फ़ायदा क्या होता है। तो सब कूलिंग करने से हमारा जो परफॉर्मेंस होता है वो बढ़ जाता है। तो बेसिकली थ्रोटलिंग के जस्ट पहले हम करते हैं ये सारी चीज़ें, थ्रोटलिंग के जस्ट पहले हम लोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा यार, ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा, option number C is the right answer. हाँ आप बोल सकते हो कंडेंसन के मतलब कंडेंस, कंडेंसर के बाद या जस्ट हमारा थ्रोटलिंग के पहले आप बोल सकते हो। कंडेंसर के बाद होता है ये चीज़, कंडेंसर के बाद या थ्रोटलिंग के पहले जस्ट। तो इसमें क्वेश्चंस में बोला है कि compression refrigeration system sub cooling is done before, तो यहाँ पे बिफोर बोला है बेटा, तो ये राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following statement about the principal plane is true. Principal plane के रिगार्डिंग हमारा कौन सा स्टेटमेंट सत्य है? प्रिंसिपल प्लेन के रिगार्डिंग जो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का क्वेश्चन हो जाता है, हाँ डेफिनेटली यहाँ पे सीओपी की बात होगी। मेरा रॉन्ग हो गया, कोई बात नहीं यार, हम सीख रहे हैं कि नहीं ये मायने रखेगा। बहुत अच्छा लगता है इस बात का कि हम सीख रहे हैं बस। और जितने भी स्टूडेंट्स हैं एक बार सब लोग आ जाओ, जितने भी बच्चे हैं सब लोग आ जाओ यार, बहुत अच्छा लगेगा। तो टाइमर आपका चल रहा है, देखते हैं आप लोगों में से कौन जवाब देगा। यहाँ पे अंकित ने जवाब दिया है, बाकी लोग भी जवाब दे यार। हाँ तो डेफिनेटली यहाँ पे राइट आंसर की बात आप करोगे तो राइट आंसर हमारा प्रिंसिपल प्लेन पे, याद रखिएगा प्रिंसिपल प्लेन पे हमारा शियर स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू मैक्सिमम होगी या हमारा मिनिमम होगी, बट शियर स्ट्रेस की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, याद रखना। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो या तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू मैक्सिमम होगी तो इसको हम लोग सिग्मा वन बोल देते हैं, और जो मिनिमम होगा उसको सिग्मा टू बोल देते हैं, और वहाँ पे हमारा शियर स्ट्रेस की वैल्यू जीरो हो जाएगी। नंदन प्रणाम बेटा, option number D is the right answer. Next question, तो जिन लोगों ने डी दिया था बहुत अच्छा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बताइएगा। The process induced a compressive residual stresses on the components to nullify the tensile residual stress with the steel structure. क्या कहते हैं? Welding, brazing, short pinning, heat treatment. मतलब आप लोगों को इसमें से ये बताना है बेसिकली कौन सा ऐसा प्रोसेस करते हैं जिसमें हम किसी स्टील के कंपोनेंट्स में कंप्रेसिव स्ट्रेस डाल देते हैं। और आप लोग कहोगे तो इंडिकेटेड हेल्पिंग डायग्राम भी, <laughs> अरे चलो ये तो क्वेश्चंस के सोल्यूशन हो जाएंगे, पहले आप लोग बताना। गाइज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने बच्चे अभी जुड़े हुए हैं कोई जाएगा नहीं, बहुत मजा आएगा। देखो इसका राइट आंसर हमारा शॉर्ट पिनिंग हो जाएगा। आप, आप बोलोगे ऐसा क्यों? देखो शॉर्ट पिनिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके सरफेस पे ना हैमरिंग एक्शन के थ्रू एक बाल को बार बार गिराते हैं, जिसके इसके सरफेस पे क्या होता है ना, कंप्रेसिव स्ट्रेस इंड्यूस्ड हो जाता है। और ये कंप्रेसिव स्ट्रेस बेसिकली कभी भी जब भी इस पे टेंसाइल फोर्स लगेगा ना तो उसको काउंटर करेगा। यहां पे राइट आंसर हमारा बेसिकली शॉर्ट पिनिंग हो जाएगा। The shot act like an pin hammer, dimpling the surface and causing the compressive stresses under the dimple. The surface compression stress strengthen the metal. ये हमारा कंप्लीट एक शॉर्ट पिनिंग प्रोसेस होता है। तो आई थिंक सबको शॉर्ट पिनिंग प्रोसेस के बारे में पता था मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, एक बार मुझे बताना जरूर। तो शॉर्ट पिनिंग प्रोसेस के थ्रू किसी भी सरफेस पे हम कंप्रेसिव स्ट्रेस को इंड्यूस्ड कर सकते हैं, सो that जब भी कभी टेंसाइल फोर्स आए तो उसको काउंटर कर सके। चलो गाइस मेरे प्यारे बच्चे आगे की बात करते हैं। Which of the following is a process generally does not occur during the heat treatment process? आपको बताना है कि कौन सा इसमें से प्रोसेस जो होता है हीट ट्रीटमेंट में नहीं होता है। ग्रेन ग्रोथ, रिक्रिस्टलाइजेशन, रिकवरी और रीवर्क। कौन सा इसमें प्रोसेस है जो ग्रेन ग्रोथ में नहीं होता है? कोई बात नहीं, हम सब लोगों को सीखना है यार, हम सब लोगों को सीखना है। टाइमर आपका चल रहा है और you have to response me very carefully. तो मैंने कुछ चीजें तो सुना है, बाकी आप लोग बताओ यार। हाँ यार, रीवर्क हमने नहीं सुना है, रीवर्क हमारा नहीं होगा। Option number D is the right answer. Absolutely जिन लोगों ने डी आंसर दिया था बहुत अच्छा जवाब। देखो बेटा ये चीज याद रखना, जब भी हम कभी आ, करते हैं तो रिकवरी होता है, रिक्रिस्टलाइजेशन होता है, ग्रेन ग्रोथ होता है। बेसिकली ये सारे स्टेप हमारे इन्वॉल्व होते हैं, बट रीवर्क हमारा इन्वॉल्व नहीं होता है। तो बस ये हमारा राइट आंसर डेफिनेटली आपका ऑप्शन नंबर डी, बहुत अच्छा शानदार। देखो इसमें रिकवरी भी है, रिक्रिस्टलाइजेशन भी है, ग्रेन ग्रोथ भी है, लेकिन हमारा रीवर्क नहीं है, इसीलिए हमारा राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बेटा। Next question, during the starting of the centrifugal pump delivery valve will be what? जैसे एक हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप है बेटा, ये लेट्स सी, ये हमारा एक सेंट्रीफ्यूगल पंप है जिसका फुट वाल्व ये होता है और डिलीवरी वाल्व हमारा ये होता है। तो जब हम पंप को एग्जैक्ट स्टार्ट करते हैं तो उस समय हमारा डिलीवरी वाल्व क्या होना चाहिए? पूरी तरह से ओपन होना चाहिए या पूरी तरह से क्लोज होना चाहिए, स्लाइटली ओपन या हाफ वे ओपन। तो बताना जरूर मेरे प्यारे बच्चे, और आप सब लोग बता सकते हो इस क्वेश्चन का जवाब। पूरी तरह से क्लोज्ड, वाह क्या बात है। बाकी लोग भी पार्टिसिपेट करें यार, बाकी लोग भी पार्टिसिपेट करें, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स। हाँ डेफिनेटली हमारा पूरी तरह से क्लोज होना चाहिए। अगर पूरी तरह से क्लोज नहीं होगा ना तो याद रखना पूरी तरह से क्लोज नहीं होने से क्या होगा, इसमें एयर आ जाएगा।
और एयर आ जाएगा ना, एयर घुस जाएगा उस समय ना, तो पानी चढ़ना बंद हो जाएगा, पानी के अंदर जो हेड क्रिएट होता है वो बंद हो जाएगा, तो बेसिकली काम हमारा गड़बड़ हो जाएगा। तो ऐसे समय में हमारा डिलीवरी वाल्व पूरी तरह से क्या होना चाहिए, क्लोज्ड होना चाहिए। अच्छा ये देखो, बेसिकली ये सेंट्रीफ्यूगल पंप का इम्पेलर है, इम्पेलर की आई जो होती है वो इनलेट होती है। अगर आपसे कोई पूछे कि सेंट्रीफ्यूगल पंप के इम्पेलर में हमारा मोशन कैसा होता है, तो ऑलवेज बताइएगा फोर्स वर्टेक्स। लेकिन इसके बाहर जो हमारा एक डिफ्यूज़र होता है ना, उसमें आपसे पूछे कैसा मोशन होता है तो फ्री वर्टेक्स। और आपसे पूछा जाए कि सेंट्रीफ्यूगल पंप हमारा कैसा है, याद रखना मिक्स फ्लो है, मिक्स फ्लो है, याद रखिएगा, क्योंकि वाटर हमारा इन तो ऐसे करता है लेकिन निकलता है हमारा रेडियली, वाटर हमारा निकलता है रेडियली। बेसिकली मीडियम हेड और मीडियम डिस्चार्ज के लिए इस पंप को यूज करते हैं। मज़ा आ रहा है आप लोगों को इस तरह के सीख करके। इस हेड को हम सक्शन हेड बोलते हैं, इस हेड को हम डिलीवरी हेड बोलते हैं, और इन दोनों के सम को जो हम बोल देते हैं, बेसिकली अगर बात करें एक मैनोमेट्रिक हेड होता है जो कि suction head plus suction side में friction loss plus delivery side plus delivery side में friction loss plus V square by two G. इन सभी हेड के सम को मैनोमेट्रिक हेड बोलते हैं, जिसके अगेंस्ट हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप काम करता है, जो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है बच्चे। बहुत शानदार। नेक्स्ट, आप लोगों को ये क्वेश्चंस बताना है, टेक्निक यूज यूजेस वियरिंग और इंडिकेटेड हेल्पिंग डायग्राम भी मैंने आप लोगों के लिए करके आया हूं। Analysing the lubricating of oil for the predicting the impending failure of the machine components. Machine components में होने वाले फेल्योर को आइडेंटिफाई करने के लिए हम कौन सा इसमें बेसिकली टेक्निक को यूज करते हैं? अंकित, नंदन, अभिषेक, जगदीश, अजय, विष्णु, शेख, वर्तिका, मेरे बच्चियों, मेरे बच्चियों, आप लोग जवाब दीजिएगा। तो आप लोग क्वेश्चंस का जवाब दो यार, बहुत प्यारा क्वेश्चन है और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब लोग सही जवाब देना यार। यार इसमें जो ये राइट टेक्निक है, देखो फेरोग्राफी होता है यहाँ पे, फेरोग्राफी यहाँ पे राइट आंसर है। माना कि ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए नया होगा बेसिकली। देखो स्पेक्ट्रोग्राफ एक अलग टेक्निक है यार, वेवफॉर्म एनालिसिस अलग है। फेरोग्राफी में क्या होता है कि जैसे ये हमारा एक मशीन कंपोनेंट्स है बेटा, ये आपका एक मशीन कंपोनेंट्स है, इसमें हमारा बेसिकली फेल्योर होने वाला है, तो इसके ऊपर हम ना एक ऑयल को डिप कराते हैं बेटा। तो जहाँ पे ऑयल क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे घुस जाता है तो हम समझ जाते हैं वहाँ पे क्रैक हो रहा है। तो फेरोग्राफी एक ऐसी टेक्निक है जिसे किसी सरफेस पे हम ना होने वाले क्रैक को आइडेंटिफाई कर देते हैं मशीन कंपोनेंट्स पे। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मैं दिलीप बेटा प्लीज़ टाइम से आ जाया करो, आप लोग जैसे यार सिंसियर बच्चों से तो उम्मीद कर ही सकता हूँ यार। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन से बेटा, pan of the vapour compression cycle produce refrigeration effect.
कौन सा ऐसा चीज है जो वेपर कंप्रेशन साइकिल में रेफ्रिजरेशन इफेक्ट प्रोड्यूस होता है या कहां पे होता है? कंडेंसर में, कंप्रेसर में, थ्रोटल वॉल्व में या इवेपोरेटर में? आप लोग बताना जरूर। बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोगों से देखना चाहता हूं कौन जवाब देता है इस क्वेश्चन का। तो ये वाला क्वेश्चन का टाइम 10 सेकेंड देता हूं मैं, 10 सेकेंड है, you have allotted here 10 second only. तो बिल्कुल आपका right answer D is the right answer होगा बेटा। यहाँ पे डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आप बोलोगे कैसे होगा, ये देखिएगा। देखो बेटा, ये हमारा एक, अ, वेपर रेफ्रिजरेशन साइकिल है। बेसिकली इवोपरेटर में ही हमारी सारी इच्छाएं पूरा होती है। जैसे ये आपका फ्रीजर है या आपका ये फ्रीज का वो पोर्शन है जहाँ पे आप कुछ भी रखोगे ना, आपके, अ, सब्सटेंस, जैसे आपने केला रखा, बनाना रखा, आपने सेब रखा, आपने पानी रखा, कुछ भी रखा, इसके अंदर जितनी भी हीट होगी ना, इसके अंदर जो कॉयल होती है ना, वो सब एब्जॉर्ब कर लेती है। तो ये सारी पूरी कहानी हमारी इवापोरेटर की। हाँ, डीडीए पूरी तरह से गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है बेटा। तो इवापोरेटर में आपसे पूछे हीट का रिजेक्शन किसमें होता है, तो आपका जवाब क्या होगा बेटा? जो आपके फ्रीज के जस्ट पीछे होता है, तो कंडेंसर में हीट का रिजेक्शन होता है बेटा। आपसे पूछे कंप्रेसर में क्या होता है, तो कंप्रेसर में मेरे प्यारे बच्चे जो रेफ्रिजरेंट होता है उसको आ, मतलब इवापोरेटर प्रेशर से कंप्रेस करके कंडेंसर प्रेशर किया जाता है और उसको हम उसके टेम्परेचर को भी क्या कर देते हैं, इंक्रीज। ये हमारा कंप्रेसर है और कंप्रेसर को ही हम वर्क देते हैं बेटा, बेसिकली कंप्रेसर को ही वर्क देते हैं। चलो next question, in the in a steam nozzle heat supplied to the steam during the expansion process is equal to, अगर हमारा जो स्टीम नोजल होता है उसमें हीट सप्लाई कितना होता है, आप बताना जरूर। और आप लोग कहोगे इसका हेल्पिंग डायग्राम भी मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं, इसका हेल्पिंग डायग्राम भी लेकर के आया हूं आप लोगों को। और बड़ा ही सरप्राइजिंग क्वेश्चन है और एग्जाम में बहुत आता है इस तरह के क्वेश्चंस, जो कि ssc je और एनएचपीसी का बहुत फेवरेट क्वेश्चंस बन सकता है। बताना जरूर यार, क्योंकि सारे क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अजय ने यहां पे बताया है, बट अजय के भाग्य की रेखा देखते हैं। टाइम आप लोगों का खत्म होगा, फिर कंप्यूटर जी बताएंगे सही आंसर है कि नहीं। कंप्यूटर जी बताइए अजय का आंसर सही है क्या सबका? ए वाह गुड यार, वेल डन अजय। देखो बेटा, ये हमारा एक स्टीम नोजल है। बेसिकली इस नोजल को ना, स्टीम नोजल को हम लोग पूरी तरह से इंसुलेट करते हैं। पूरी तरह से क्या करते हैं बेटा, इंसुलेट कर देते हैं।
अगर आप इंसुलेट कर लोगे तो इसमें जब एक्सपेंशन होगा, एक्सपेंशन होता है तो बेसिकली हमारा डी क्यू की वैल्यू जीरो होती है। इनफैक्ट डी डब्ल्यू की वैल्यू भी कितनी होती है, जीरो होती है। तो यहाँ पे एच वन प्लस एक बटा दो C one square is equal to H two plus एक बटा दो सी टू स्क्वायर। तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि हीट ऊर्जा को, इंथैल्पी को हम लोग काइनेटिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर लेते हैं, लेकिन हीट ट्रांसफर सिस्टम से सराउंडिंग और सराउंडिंग से सिस्टम नहीं होता यहाँ पे। दैट्स वाई राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बच्चे। दैट्स वाई राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Definitely hundred percent absolutely correct answer A हो जाएगा। Heat rejection in the vapour absorption refrigeration occurs at, आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब देना यार, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, और शायद आप लोग हो सकता है कि इसमें मिसकंफ्यूज हो जाएं, बट आपको मैं नहीं होने दूंगा, आपको मैं नहीं होने दूंगा, ये मेरा कमिटमेंट है। किसमें होगा? जनरेटर में ओनली, कंडेंसर एब्जॉर्बर में ओनली, एब्जॉर्बर में ओनली या कंडेंसर में ओनली? सोच करके जवाब देना। और यहां पे मैं आप लोगों को हेल्प करूंगा बेटा, एक चीज याद रखना, इसमें साइकिल देख लो पहले, वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन आया, वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन है, कंडेंसर तो कदापि नहीं होगा क्योंकि ये वीसीआरएस साइकिल नहीं है, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल नहीं है, ये ये है ही नहीं है। अब तुम लोग पलटी मारो, अब तुम लोग पलटी मारो, नहीं जो डी बता रहे हैं थोड़ी देर पहले जो मैंने बताया था वो वीसीआरएस साइकिल का बताया था, यहां पे वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल है। तो बच्चे यहां पे आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। आइए देखते हैं बेटा किसमें। This is the systematic diagram of VARS cycle, right. इसमें देखो हीट का रिजेक्शन दो जगह आपको देखने को मिलेगा, दो जगह आपको देखने को मिलेगा बेटा। एक दुनिया जहां जानती है कंडेंसर में बेटा, बिल्कुल। एक जो हमारा एब्जॉर्बर होता है, एब्जॉर्बर में भी हम आपको बता रहे हैं, सुनिएगा, एब्जॉर्बर में भी यहाँ पे जो भी आपका अमोनिया का सॉल्यूशन यहाँ पे आ रहा है और यहाँ भी हमारा हीट का रिजेक्शन होता है। तो दो जगह हीट का रिजेक्शन होगा, एक हमारा कंडेंसर में, दूसरा हमारा एक एब्जॉर्बर में, याद रखना। तो दो जगह हमारा, और वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल में याद रखना ammonia act as a refrigerant का काम करता है, ammonia act as a refrigerant का, H two O act as a absorber का। पेपर में कभी कभी पूछा जाता है अमोनिया किसका काम करता है, एक्ट एज ए रेफ्रिजरेंट, और Water act as a absorber. तो कोई बात नहीं, मजा आ रहा है कि नहीं बताइएगा आप लोग, मजा आ रहा है कि नहीं आप लोग बताइएगा। हाँ बिल्कुल यार, डेफिनेटली। और इसमें एक बात याद रखिएगा, हम कंप्रेसर को हटा देते हैं। बेसिकली नॉर्मली जो हमारा फ्रीज होता है उसमें कंप्रेसर होता है, तो इसमें कंप्रेसर को हटाते हैं। पेपर में कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कंप्रेसर को किससे रिप्लेस कर दिया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो कंप्रेसर को एब्जॉर्बर से, हीट जनरेटर से और आपको पंप से, तीन चीजों से रिप्लेस किया जाता है। किससे किससे एग्जाम में पूछा जाए, compressor is replace by vapour absorption refrigeration system में कंप्रेसर को हम किससे रिप्लेस करते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा पंप से, एब्जॉर्बर से और आपको हीट पंप से, तीन चीजों से रिप्लेस करते हैं। जिससे जो हमारा कंप्रेसर का काम क्या होता है बेटा, कंप्रेसर का काम होता है टेम्परेचर एंड प्रेशर को इंक्रीज करना। तो टेम्परेचर एंड प्रेशर को इंक्रीज करना, ये तीनों चीज मिलकर के करेंगे, ये तीनों चीज मिलकर के करेंगे बेटा। अमित घबराओ मत, अटल बैच पे कभी ना कभी तो एक्सप्लेन हो जाएगा बेटा। In a L R I B R water absorption cycle, refrigerant का काम कौन करेगा, रेफ्रिजरेंट का काम कौन करेगा? You have to response me very carefully. और गाइज यार फटाफट सभी लोग आ जाओ यार, बाकी लोगों को भी शेयर कर दो सेशंस को, फटाफट जवाब दीजिएगा। In L I B R water absorption cycle, बताना जरूर इस क्वेश्चन का जवाब, बहुत प्यारा है क्योंकि कंफ्यूजन बच्चों को होता है, क्योंकि अभी अभी थोड़ी देर पहले वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम में वाटर हमारा किसकी तरह काम करेगा, तो वाटर यहाँ पे देखो एक चीज याद रखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे एल आई बी आर है, यहाँ पे वाटर एज अ रेफ्रिजरेंट होगा, वाटर एज अ रेफ्रिजरेंट होगा और lithium bromide act as a absorber होगा। वो हमारा अमोनिया और वाटर, इसके पहले वाला था अमोनिया और water H two O vapour absorption refrigeration system था वो, ये हमारा है lithium bromide water absorption refrigeration system है। तो राइट आंसर यहां पे वाटर हमारा एक्ट एज ए रेफ्रिजरेंट होगा, water act as a refrigerant होगा, ये दिमाग में रखना है यार। तो जितने लोगों ने यहाँ पे सी आंसर दिया था वो बहुत अच्छा, वेल डन। बाकी कोई बात नहीं यार, जिन लोगों ने ए दिया था, प्रयास तो किया कम से कम। This is very important for us कि आपने प्रयास तो किया कम से कम, है ना। चलो गुड। और एक बात मैं आप लोगों से बोलूँगा यार कि रेगुलरिटी बनाओ। ये देखो पूरा का पूरा L I B R system होता है, जिसमें आपको जो हमारा इवोपरेटर होता है उसमें जो जाता है ना इवोपरेटर में, वो हमारा वाटर जाता है। कौन जाता है ज़रा बताइएगा? वाटर जाता है, है ना, ये चीज़ याद रखिएगा। अच्छा, degree of freedom of the pure substance at triple point कितना होगा यार? डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारा प्योर सब्सटेंस का ट्रिपल पॉइंट पे कितना होगा? वन टू थ्री जीरो, चारों ऑप्शंस दिए हुए हैं। और आपको इसके लिए टाइम कितना दे दूं यार, टाइम कितना दे दूं बेटा, टाइम आपको कितना दे दूं? मैं चाहता हूं कि टाइम आप लोगों को सफिशियंट तीस सेकंड का दे देता हूं, तीस सेकंड का जब आप तो दे दोगे यार ये क्वेश्चन। वर्तिका बोल रही तीन होगा, ट्रिपल पॉइंट पे है इसलिए तीन होगा। तो जिन लोगों ने सी बताया है बहुत अच्छा सटीक जवाब बेटा। हाँ देखो सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, देखो सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा बेटा। देखो ट्रिपल पॉइंट पहले होता क्या है, इस चीज़ को समझना आप लोग। देखो ट्रिपल पॉइंट वो पॉइंट होता है जहाँ पे सॉलिड, लिक्विड और गैसेस एक साथ कोएग्जिस्ट करती हैं। अगर हम पीटी डायग्राम ड्रा करते हैं, प्रेशर और टेम्परेचर का डायग्राम ड्रा करते हैं, तो ट्रिपल पॉइंट एक पॉइंट मिलता है और इस पर्टिकुलर पॉइंट पे C plus two equal to P plus F होता है। तो एक्चुअल में क्या होता है कि ट्रिपल पॉइंट पे नंबर ऑफ कंपोनेंट्स जो होते हैं बेटा वो एक ही होता है, वाटर के तीनों फेज होते हैं और नंबर ऑफ फेज हमारा कितना, तीन। तो अगर मैं डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने की कोशिश करूंगा हमारा जीरो आ जाएगा। इसका मतलब ट्रिपल पॉइंट पे जीरो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मतलब होता है कि कोई भी इंटेंसिव प्रॉपर्टी वेरी नहीं करेगा, no change in intensive property, no change in intensive property, no change in intensive property. लेकिन ट्रिपल पॉइंट पे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी हमारी चेंज हो सकती है। हालांकि ट्रिपल पॉइंट का अगर प्रेशर टेम्परेचर पूछे तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन केल्विन या आपको पॉइंट जीरो वन डिग्री सेंटीग्रेड। अगर आपको प्रेशर पूछे तो छह सौ ग्यारह दशमलव सात पास्कल होता है, छह सौ ग्यारह दशमलव सात पास्कल होता है। और ये हमारा सब्लिमेशन कर्व होता है, ये हमारा फ्यूजन कर्व होता है, ये हमारा वेपराइजेशन कर्व होता है। ये भी कभी-कभी पेपर में आपको पूछ दिया जाता है। सी हमारा यहाँ पे नंबर ऑफ कंपोनेंट्स है बेटा, कंपोनेंट्स है। तो आप बताइएगा एक ही सब्सटेंस के है, उसके तीन फेज है बस वहां पे, एक ही सब्सटेंस है और उसके तीन फेज है वहां पे, एक ही सब्सटेंस के हमारे तीन फेज हैं यार। बहुत सिंपल है आप लोगों को ट्रिपल पॉइंट के एक्सप्लेनेशन, है ना। चलो गाइस आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Octane rating is the measure of the ability of to resist the detonation during the combustion of. बताइएगा जरूर इस क्वेश्चन का जवाब please. Cylinder, air mixture, piston और फ्यूल। और मैं चाहता हूं कि मैकेनिकल के स्टूडेंट्स अगर आप डिफरेंट एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग यार शाम को सात बजे अपने सिलेक्शंस का शो बनाइए, क्योंकि आप सब लोगों के लिए एक डेडिकेटेड सेशन हम लोग कर रहे हैं बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से। तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, इसमें तो बहुत ज़्यादा एंगल तो है नहीं यार, इसमें बहुत ज़्यादा एंगल तो है नहीं यार। हाँ, D is the right answer बेटा, हाँ डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा एंगल नहीं है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि ऑक्टेन रेटिंग का मतलब ही होता है कि हमारा बेसिकली एंटी नॉकिंग टेंडेंसी, और एंटी नॉकिंग टेंडेंसी मतलब हम फ्यूल की ही बात करेंगे, बेसिकली पेट्रोल की बात करेंगे। पेट्रोल जो होता है ना आपका एयर के साथ जब बर्न होता है तो बेसिकली, अ, कितना हमारा एंटी नॉकिंग मतलब अनप्लीजेंट साउंड कितना कम जनरेट करता है, अनप्लीजेंट साउंड कितना कम जनरेट करता है, अनप्लीजेंट साउंड कितना कम जनरेट करता है, अनप्लीजेंट साउंड। बेसिकली आपने देखा होगा बहुत सारी पेट्रोल की बाइकों में बहुत ज़्यादा साउंड आते हैं, इसका मतलब उसमें नॉकिंग और डेटोनेशंस बहुत ज़्यादा हो रहा है। किसी में आपने देखा होगा बहुत कम हमारे साउंड होते हैं, तो इसका मतलब नॉकिंग और डेटोनेशंस वहाँ बहुत कम हो रहा है। अब स्टूडेंट्स कभी-कभी आपने ये भी देखा होगा कि इसके कारण क्या होता है। जैसे आप लोग कहो तो इसका कारण मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूं कि एक्चुअल में कारण क्या होता है नॉकिंग और डेटोनेशंस का पेट्रोल की बाइक में। अगर आप लोग कहोगे तो, वरना नहीं करूंगा, अगर आप लोग कहोगे तो एक्सप्लेन करूंगा बहुत बेहतरीन तरीके से। शिवम देखो वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, एयर मिक्सचर होगा वहां पे, एयर मिक्सचर होगा। मैं चाहता हूं कि आप लोगों को ये चीज एक्सप्लेन कर दूं सो that exam में बड़ा काम आ जाए यार। देखो कुछ नहीं होता है, जैसे कि हमारा यहाँ पे स्पार्क प्लग लगा होता है, स्पार्क प्लग एक्चुअल में क्या है कि सबसे पहले ऊपर वाले चार्ज को जलाएगा, ये आपका आगे वाले को जलाएगा, तो आगे वाले जैसे आग बढ़ता जाएगा ना तो ये इधर के चार्ज पार्टिकल कंप्रेस होंगे। तो अगर नॉकिंग और डिटोनेशन नहीं होता तो ये स्मूथली आगे ऐसे बढ़ता जाएगा और जलाता जाएगा, लेकिन बाय डिफॉल्ट ऐसा हो जाए कि इधर के हमारे चार्ज पार्टिकल कंप्रेस होने की वजह से प्री इग्निशन हो जाए, और ये प्री इग्नाइट हो करके अगर इधर से भी ऊपर की तरफ बढ़ जाए तो एंड चार्ज का प्री इग्नाइट हो जाने की वजह से फ्रंट फ्लेम, जो आगे से इधर से फ्रंट फ्लेम आ रहा है, एंड चार्ज के प्री इग्निशन की वजह से आपस में एक दूसरे से टकरा जाते हैं ना, उससे हमारा नॉकिंग और डिटोनेशन होता है बेटा, उससे हमारा नॉकिंग और डिटोनेशन होता है। जैसे आगे से आग लगता जा रहा है और आगे बढ़ता जा रहा है, अगर नॉकिंग और डिटोनेशन नहीं होगा तो ये वाला फ्लेम आगे को जलाएगा, फिर ये अपने आगे को, ये तो इसी तरह से स्मूथ कंबशन हो जाएगा। लेकिन अगर स्मूथ कंबशन नहीं होगा तो फिर क्या होगा, ये चार्ज यहां तक पहुंचेगा ही नहीं, इधर से फिर से इधर से भी आग लग जाएगा, दोनों का रास्ते में टकराव होगा और वो चीज हमारी नॉकिंग और डिटोनेशन कहलाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चे, ये वाला आप बताना जरा, एंड आफ्टर कूलर, और बेसिकली, अ, पेट्रोल की बाइक में ना ये एंड ऑफ द कंबशन में ज़्यादा होने के चांसेस होता है, पेट्रोल की बाइक में एंड ऑफ द कंबशन में बहुत ज़्यादा होने के चांसेस होता है। मज़ा आया तो आप लोग ज़रूर बताना यार। तो एंड चार्ज का प्री कंबशन हो जाना ही नॉकिंग और डिटोनेशन कहलाता है, एंड चार्ज का प्री इग्नाइट हो जाना। और गाइस सेशंस को लाइक भी कर दो और सब लोग आ जाओ, मैं भी एक बार सेशंस को शेयर कर देता हूँ, देखते हैं कहाँ भटके हुए हैं सारे बच्चे। ठीक है, चलिए सर, तो आपको बताना है कि after the cooler providing in the reciprocating pump perform the function आप क्या। तो गाइज यहां पे आप लोग बताइएगा फटाफट, टाइम आपका हो गया है, टाइम आपका हो गया मेरे प्यारे बच्चे। बेसिकली देखो एयर इंटरकूलर जो प्रोवाइड करते हैं बेटा, इंटरकूलर जो प्रोवाइड करते हैं रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर में, तो मैं आपको बता देता हूं, आ, basically reducing the temperature of air, reducing the temperature of air, जो कि option number B is the right answer, option number B हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा, option number B is the right answer हो जाएगा। अब आप बोलोगे ऐसा कैसे, देखो एक्चुअल में क्या होता है कि अगर हम इंटरकूलर नहीं देते हैं रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर में, तो आप क्या करोगे, यहाँ से सीधे यहाँ तक कंप्रेस करोगे, राइट। टी एस डायग्राम पे अगर बात करूँ, अगर चलो एक सेकेंड के लिए मैं पीवी डायग्राम ड्रा कर देता हूँ बेटा, कौन सा डायग्राम ड्रा कर देता हूँ, पीवी। तो अगर इंटरकूलर नहीं करोगे तो आप प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम डायग्राम पे इस तरीके से कंप्रेस करोगे, डायरेक्ट आप कूल करोगे। तो हम क्या कर देते हैं कि इंटरकूलिंग कर देते हैं, जैसे यहाँ से यहाँ तक कंप्रेस किया, फिर इसको ठंडा कर दिया टू डैश तक, फिर इसको कंप्रेस किया, तो हमें क्या होता है कि इतना रिड्यूस वर्क हमारा कम हो जाता है, कंप्रेशन का वर्क हमारा इतना कम हो जाता है। तो कंप्रेशन का वर्क इतना कम हो जाने की वजह से जो हमारा एयर का टेम्परेचर होता है वो कम हो जाता है। तो reducing the temperature of compressed air is the right answer.
ठीक है, ये याद रखिएगा। तो इंटरकूलिंग करने से हमें यह फ़ायदा मिलता है, मैं आपको बताऊं इंटरकूलिंग करने से हमें यह फ़ायदा मिलता है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, which of the following cycle incorporated two isothermal process. इनमें से कौन सा हमारा प्रोसेस में दो आइसोथर्मल प्रोसेस एग्जिस्ट करते हैं? Otto cycle, diesel cycle, dual cycle या कॉर्नोट साइकिल। यहाँ पे आ, कोशिश करो यार और भी बच्चे यहाँ पे आ जाएं लाइव, सो that कि एक पॉजिटिव मोटिवेशन सा बना रहे, और ऐसे मज़ा नहीं आता यार। अगर हम इस लेवल पे आप लोगों के लिए कंटेंट में मेहनत कर रहे हैं ना, तो उसका रिफ्लेक्शन नंबर आप स्टूडेंट्स में दिखना चाहिए यार। तो राइट आंसर डेफिनेटली आप लोग भी सही दे रहे हैं, तो बस मेरा आप लोगों से यही कहना है कि जो नंबर आप स्टूडेंट्स हैं उसका रिफ्लेक्शंस हमें दिखना चाहिए यार। तो जो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर कॉर्नर साइकिल हमारा राइट आंसर हो जाएगा बेटा, क्योंकि कॉर्नर साइकिल में दो आइसोथर्मल ही नहीं, अगर आप देखोगे ना टीएस डायग्राम पे देखोगे ना, टीएस डायग्राम पे टेम्परेचर वर्सेस एंट्रोपी डायग्राम पे देखोगे तो इस तरीके का है आपको, जैसे एक से दो, तीन और चार, तो ये हमारा आइसेंट्रोपिक, ये आइसोथर्मल, ये आइसेंट्रोपिक, ये आइसोथर्मल, ये हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाता है, यहाँ भी हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाता है, और यहाँ पे एंट्रोपी कांस्टेंट हो जाती है, यहाँ भी एंट्रोपी कांस्टेंट। तो दो हमारे आइसोथर्मल हो जाते हैं, दो हमारे आइसेंट्रोपिक हो जाते हैं, ओवरऑल चार, ये चीज़ है ना। तो राइट आंसर यहाँ पे option number B is the right answer हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, is a gas power cycle which consist of two isothermal connected by two constant volume process. आपको बताना है कि एक गैस पावर साइकिल है जिसमें टू आइसोथर्मल होता है, टू कांस्टेंट वॉल्यूम होता है। Atkinson cycle, Brayton cycle, Ericsson cycle, Stirling cycle. कौन सा ऐसा गैस पावर साइकिल है जिसमें इस तरह के कॉम्बिनेशंस आपको देखने को मिलेंगे? हालांकि चलो एक ऑप्शन तो मैं ऐसे ही एलिमिनेट कर देता हूँ फ्री में आप लोगों को, फ्री में। ब्रेटन तो होएगा ही नहीं, ब्रेटन तो होगा नहीं, क्योंकि ब्रेटन में क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, मुझे जो आता है ब्रेटन में हमारा अगर टीएस डायग्राम भी ड्रा करते हैं तो दो हमारा आइसेंट्रोपिक होता है, दो हमारा आइसोबारिक होता है। तो ब्रेटन तो भूल जाओ कि आप लोगों का होगा।
तो ब्रेटन तो ऐसे ही नहीं होगा। अब आप बाकी बताओ, ब्रेटन नहीं होगा, बाकी बताओ। इसमें दो कांस्टेंट वॉल्यूम बोला है और दो आइसोथर्मल बोला है, ये बात हुई यहाँ पे। ब्रेटन तो ऐसे ही भूल जाओ यार। तो डी बचा हुआ है यार, अब तो डी हमारा बचा हुआ है। अब देखो तुम लोगों को लगेगा स्टर्लिंग साइकिल में क्या होता है कि अगर हम टीएस डायग्राम ड्रा करते हैं, टेम्परेचर वर्सेस एंट्रोपी का डायग्राम, तो दो हमारे आइसोथर्मल तो दिख रहे हैं बेटा, और बेसिकली दो आइसोबारिक भी दिख रहे हैं आपको, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। एटकिंसन में क्या होता है, एटकिंसन में अगर हम पीवी डायग्राम की बात करते हैं तो एक हमारा कांस्टेंट प्रेशर होता है, एक कांस्टेंट वॉल्यूम होता है, बाकी हमारा दो आइसेंट्रोपिक होता है। तो एटकिंसन में हमारा दो आइसेंट्रोपिक होते हैं, दो हमारे आइसेंट्रोपिक होते हैं और एक हमारा कांस्टेंट वॉल्यूम होता है, एक कांस्टेंट प्रेशर होता है। किसमें? एटकिंसन में। ब्रेटन में मैंने आपको बता ही दिया। तो अब स्टर्लिंग बचा हुआ है इसमें, क्योंकि स्टर्लिंग में दो हमारे आइसोथर्मल होते हैं, दो हमारे आइसोकोरिक होते हैं, मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस होते हैं। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यार, जो कि आपके पेपर का एक शानदार क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है गाइज, आगे बढ़े, फटाफट मुझे बताओ यार, आगे बढ़े, एक बार मुझे कमेंट में जरूर बताना यार। और मैं ये देख रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे आज नहीं आए हैं यार, कोशिश करो टाइम से आने का मेरे प्यारे बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आप लोगों को यहां पे ये बताना है quick, which of the following material contain chromium as its major alloying element? इनमें से कौन से कंपोनेंट्स के अंदर क्रोमियम होता है as a major alloying element? Quick, copper, stainless steel, titanium, carbon steel, या आपको कुछ और लगता है? ए, कॉपर में क्रोमियम कहाँ हो जाएगा? कॉपर में कहाँ क्रोमियम पा जाओगे अभिषेक? मेरे को ऐसा लगता है कि B is the right answer, आपके और बी के कंप्यूटर जी के आंसर मैच कर जाएंगे यार। वाह क्या बात है यार। स्टेनलेस स्टील में जो क्रोमियम होता है एज ए एलॉइंग एलिमेंट होता है, और इसका कारण होता है कि हम चाहते हैं कि स्टेनलेस स्टील में, आपने अक्सर करके देखा होगा स्टेनलेस स्टील जंग फ्री होता है। कैसा होता है? जंग फ्री होता है, इसमें जंग लगता ही नहीं है। तो बस राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे आ, हाँ डेफिनेटली तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन का आप लोग जवाब दीजिएगा। Which of the following instrument is used for measuring the ultra high vacuum, और यहाँ पे इंडिकेटेड हेल्पिंग डायग्राम भी आपको दिया हुआ है।
और आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये डायग्राम किसका है। मैनोमीटर का है, अच्छा, एमसी गेज का है, ओके, कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप का है, बॉर्डन ट्यूब का तो मुझे दिख नहीं रहा यार, तो फिर आपको ये किसका है, तो, तो फिर ये किसका है यार। एनएचपीसी और ssc je जैसे बड़े एग्जाम को कवर करने के लिए क्या सिर्फ इतने ही बच्चे पेपर देंगे? इस लेवल पे आप लोगों को पढ़ाई करा रहे हैं यार, फोकस करो यार। तो मेरे को ऐसा लगता है कि राइट आंसर हमारा option number B is the right answer. हाँ, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा यार। देखो मैनोमीटर तो होगा नहीं क्योंकि आप usual practice, Bourdon tube gauge में गोला गोला होता है, ये भी कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप से प्रेशर मेजर नहीं किया जाता है, तो राइट आंसर हमारा यही हो जाएगा। हाईली वैक्यूम प्रेशर को मेजर किया जाता है एमसी गेज से मेजर किया जाता है, याद रखिएगा। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्विक, बहुत क्विक आपने आंसर दे दिया। चलो गुड क्वेश्चंस। आपको नेक्स्ट बताना है anti knock value of gasoline engine is defined in a term of and what? Crock number, octane number, cetane number या knock number? I am asking you guys, let me know in the comment section. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और आप सब लोग इस क्वेश्चन का जवाब जरूर दीजिएगा। आप सब लोग इस क्वेश्चन का जवाब जरूर दीजिएगा बेटा। हाँ यार देखो इसमें ये समझना है लॉजिक क्या है यार, ये समझो। रिसेंटली आपके क्वेश्चंस हुए थे। देखो गैसोलीन बेसिकली क्या होता है, एक प्रकार का पेट्रोल का थोड़ा सा एडवांस वर्जन है, पेट्रोल ही होता है, थोड़ा सा एडवांस वर्जन है और उसको थोड़ा सा रिक्रिस्टलाइजेशन कर देते हैं। तो बेसिकली ये हमारा गैसोलीन हमारा एयरक्राफ्ट में यूज़ होता है और एयरक्राफ्ट में जब यूज़ होता है तो बेसिकली इसमें जो हम इसकी क्वालिटी को रेट करने के लिए ऑक्टेन नंबर का यूज करते हैं। गैसोलीन का जो ऑक्टेन नंबर होता है अराउंड 95 के आसपास होता है। कितना होता है? 95 के आसपास होता है। गैसोलीन का जो ऑक्टेन नंबर होता है वो अराउंड 95 के आसपास होता है दोस्तों। अराउंड कितने के आसपास? 95 के आसपास। ठीक है, गुड। गैसोलीन का जो हमारा ऑक्टेन नंबर होता है अराउंड 95 के आसपास। Next, inside the boiler surface scale are formed due to the presence of in the boilers feed water. Boiler feed water में ऐसी कौन सी चीज़ होती है जिससे बॉयलर की ट्यूब में स्केल फॉर्मेशन होती है? Insoluble components, oils, dissolve gases या कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के सॉल्ट।
आपको बताना है यहाँ पे क्विक। और अक्सर करके ये थर्मल पावर प्लांट की बहुत बड़ी मेजर प्रॉब्लम होती है यार। थर्मल पावर प्लांट की बहुत बड़ी मेजर प्रॉब्लम होती है कि अगर हम इसको रिजॉल्व नहीं करें तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी यार, बड़ी दिक्कत हो जाएगी। वाटर के अंदर से, वाटर के अंदर से इन सारी चीज़ों को निकाल करके हम फिर से बाकी सारा पीस करते हैं। क्या बात है, विष्णु ने जवाब दिया, दिव्य ज्योति, पंकज, अभिषेक, नंदन, अंकित। यार यहाँ पे राइट आंसर आपका जिन्होंने डी दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। बेसिकली कैल्शियम एंड मैग्नीशियम की प्योरिटीज़ को ना निकाला जाता है डीमिनरलाइज्ड वाटर से, सो दैट की इम्प्योरिटीज़ को पूरी तरह से रिमूव किया जा सके। Boiler involve circulation of water by the natural circulation. कौन सा ऐसा बॉयलर है जिसमें नेचुरल सर्कुलेशन होता है? थोड़ा सा रैपिड फायर खेल लेते हैं आप लोगों से, रैपिड फायर खेल लेते हैं आप लोगों से। यार इतने चैनल, इतने बड़े चैनल पे आप सभी सोचो यार, कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम लोग गलत दिशा में आप लोगों के साथ जो लोग लाइव नहीं आ रहे हैं एफर्ट कर रहे हैं क्या यार। तो यार हाँ, वेबकॉक्स और विलकॉक्स एक प्रकार का फायर ट्यूब बॉयलर है, लो प्रेशर बॉयलर है। बाकी वेलाक्स, लेमेंट और बेंसन ये हमारे हाई प्रेशर बॉयलर है। ये सब हाई प्रेशर बॉयलर हैं और इनफैक्ट सुपर क्रिटिकल बॉयलर हैं। लेकिन ये तो हमारा लो प्रेशर बॉयलर है। तो लो प्रेशर बॉयलर में जो भी हमारा सर्कुलेशन होता है वो नेचुरल सर्कुलेशन होता है, याद रखना, नेचुरल सर्कुलेशन होता है। तो राइट आंसर हमारा option number B is the right answer. तो ये तो हमारा आज का क्वेश्चन था। ये वाला क्वेश्चन आपको होमवर्क में जवाब देना है बेटा। This questions will be response in the homework. अभी नहीं, कमेंट खत, वीडियो खत्म हो जाने के बाद कमेंट में। अभी इसके करके ही आपको जाना है। कल बहुत तगड़ा वाला क्वेश्चन पेपर आएगा, है ना, याद रखना। ये अब अभी नहीं करना है, होमवर्क में जवाब देना है, ठीक है। और बाकी तो आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, और याद रखना इस क्वेश्चन का जवाब ज़रूर देना। जैसे वीडियो कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद दे देना। तो आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा एक बात बताइएगा। आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। मैकेनिकल के स्टूडेंट्स आप लोग ज़रूर बताइएगा आज के सेशन कैसा लगा। कल शाम को सात बजे शार्प आ जाइएगा ज़रूर आप सब लोग, मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, शाम को सात बजे एग्जैक्ट आ जाया करो, लेट मत आया करो। मुझे यहाँ पे जितने भी बच्चे दिख रहे हैं मुझे कमिटमेंट करें कि शार्पली शाम को सात बजे कल आ जाएंगे सब। मैं सब लोगों से कमिटमेंट चाहता हूँ। अभी नहीं जवाब देना पागल, वीडियो खत्म हो जाने के बाद कमेंट सेक्शन, ये चैट सेक्शन चल रहा है।
तो गाइज मेक श्योर कि शाम को सात बजे सब लोग आ जाया करो शार्पली। सेशंस अच्छा लगा तो लाइक भी कर दिया करो, है ना। और बाकी लोगों को भी इन्फॉर्म करो यार जो लोग नहीं आ रहे हैं सेशंस में, क्योंकि देखो जब आप अपना परिवार मानोगे ना तो और हमें मोटिवेशंस आप लोगों के प्रेजेंस से ही बनता है। ऐसा नहीं होता है कि मैं दस बच्चों को पढ़ाऊँगा, बीस बच्चों को पढ़ाऊँगा तो मुझे मोटिवेशंस मिलेगा। मुझे मोटिवेशंस तब मिलेगा ना जब बहुत सारे बच्चे मैकेनिकल में होंगे। और हम आप लोगों को कंटेंट भी देते हैं, ऐसी बात तो नहीं है। तो एक एक बच्चा अगर एक एक बच्चे को लाने की कोशिश करेगा तो भी तो हमारा परिवार बड़ा हो जाएगा यार। तो कोशिश करो कि एक स्टूडेंट्स एक को और लाए कल से यार, सो दैट कि हमारा परिवार थोड़ा सा बड़ा होगा तो और एनर्जी लगेगी यार, जोश आ जाएगा पढ़ाने में। थोड़े देखते हो ना बीच बीच में कभी कभी डीमोटिवेट सा हो जाता हूँ, पता है क्यों? आप लोगों की संख्या को देख करके। और ऐसा नहीं कि मेहनत नहीं कर रहे हैं, इस बात से आप लोग सहमत होंगे कि इतने बड़े चैनल पे अगर इस लेवल पे हम मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए तो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपको बेहतर तरीके से समझा सकूँ यार। क्वेश्चन है, एक्सप्लेनेशन है, डायग्राम है, ये सब आपको क्या लगता है कि ये सब करने में मेहनत नहीं लगता होगा? यार मेहनत लगता होगा। मैं भी चाहता हूँ तो इस क्वेश्चन को चलो यार ठीक है, डायग्राम लाने की क्या ज़रूरत है, अच्छा ठीक है हाई हैंड आपको बता देता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये आपको डायग्राम कुछ मैसेज देगा, इससे आप बहुत कुछ सीखोगे। तो ये मोटिवेशंस हमें तब मिलेगी ना जब आप सब लोग थोड़ा सा कोऑपरेट करोगे यार, है ना। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, एंड थैंक यू। बाकी आप लोगों में से अगर कोई बच्चा प्रिपरेशंस करना चाहेगा तो आप लोग करिएगा ज़रूर। NHPC का ऑल इंडिया मॉक टेस्ट भी आ रहा है आपके अड्डा के ऐप पे, आप उसको रजिस्टर कर सकते हैं, वीडियो के नीचे कमेंट में लिंक है। तो हिमांशु सिंह कट ऑफ की बात करते हैं तो यार पहले अच्छा प्रिपरेशंस कर दो, कट ऑफ तो मार्जिन अच्छा ही जाएगा यार, कट ऑफ बहुत अच्छा जाएगा NHPC का, ठीक है। तो अगर आपको NHPC का डेडिकेटेड प्रिपरेशंस करना है तो ये देखो NHPC 2023 का मैकेनिकल का बैच 26 तारीख से शुरू हो रहा है, आप इसको अपने आप में इनरोल कर सकते हैं, है ना। और बाकी मैकेनिकल का महापैक अगर आपने दे रखा होगा तो आपको ऑलरेडी मिल जाएगा ये, चिंता मत करो। तो जिन लोगों को मल्टीपल बैचेस टारगेट है, ssc je भी है, NHPC भी है, तो मैकेनिकल का महापैक कोड आपको उसके लिए ज्वाइन करने के लिए वाई टू जीरो वन है। इन बैचेस को भी ज्वाइन करने के लिए, इसको भी ज्वाइन करने के लिए। Thank you. Cut off एक सौ साठ के आसपास जाएगा बेटा हिमांशु सिंह। तो thank you for today class, मिलते हैं कल।